पाज पाज सुरेव नाठकने, मेरा एज 73 है, एवरी येर में एज चेकिंग के ले जाता हूं, तभी उदर मुझे सेनोगरफी में, लैडर में खड़ा है, इसले हो गया, मैं तकलिफ होने लगा, तभी मैं डिसाइड किया, डॉक्टर विपूल राठर के पासे जाके वो बता देने का, मैं जब इधा रहा तभी डॉक्टर ने बोला, इडिस भेरी डिफिकर्ट, यहां तो आपमीट इमिजेट ना, तो मैं इमिजेट आपमीट हो गया, उसने मेरा उस आपना इज आपना यूरीन के इसमें से एक बड़ा स्टोन निकाला और मिसेश को बताया, उसका स सफेद वाटाना होता है, वैसा था, होता है एक निकल गया, मगर आपके पित्ताशे में तीन-चार खड़े आए, वो तो निकालना पड़ेगा, जो क्रेश किया तो आपको ज्यादा तकलिफ हो जाएगी, इसलिए मुझे बोला, आप आट तारिक को आपको आपमीट हो अपरेशन के बात मेरा दो गंटे के बाद मुझे आराम थोड़ा गिर गया, जब ही मही वहला कि दस तारिक को आप जा सकते हो, मैं इस इंडिया, मुझे ये मानूम था कि मेरा मिसेस का भी इधर, एंडोस्कोपी का प्रब्लम था, इसलिए मैं इधर लाया था, इसलिए मैं किदर भी नहीं गया, खाईली डायरेक मैं इधर आगया, कि अंदेरी में मैं रहता हो, तो मुझे मानूम था, एवरी टाइम जाते समय स्टेशन के, डवली जी ये, ये मैं पहिसान था था, इसलिए मैं इमीजे आगया, अभी मुझे बहुत आराम पड़ता है, और डक्टर बहुत अच्छा है, ऐसा डॉक्टर, एशिया में ये सेकन है, ऐसा बताते है, उन्होंने बहुत से कंट्रीज में डॉक्टर ट्रेंड किये है, तो आपको किसी को भी प्रब्लेम होगा पेट का, तो ये डॉक्टर को बताए, डवली जी आई, याने वर्ड के इस्टो एंट सेंट्रालजी इंस्टिटूट, ये अमोरी नाके पे टर्निंग के उपर ही बड़ा उनका होस्पिटर है, उनका स्टार्फ ही बहुत अच्छा है, कॉपरेटिव नेचर है, थैंक यू